प्यारे बच्चो नमस्कार, इस वीडियो लक्षर में हम नौविक अक्ष्या के गणित की पर्षनावली दो दस्मलों दो के पर्षनों को हल करेंगे, इस पर्षनावली के पर्षनों को हल करने से पहले हमें कुछ एक टॉपिक्स डिसकस करने होंगे, जिस में से सबसे इंप् बहुप्पत की सुन्यक। बहुपत के सुन्यक से पहले, जैसे मैं आपके सामने थुदा सा डिसकस करता हूं, कि किसी भी बहुपत की इदिखी संख्या पर मान कैसे निकालते हैं। मान लेजिए कि आपको एक बहुपत दे रखा पी एकस बराबर पांच एकस स्केर माइनस तीन एकस प्लस साथ है और आपको दे दिया जाए कि एकस बराबर एक पर इसका मान क्या होगा तो हम पी एक का नाम देंगे से और जहाँ पर भी एकस है वहाँ पर एक रख देजिए पांच गुणा एकस की जगए एक रखा इसका स्केर फिर माइनस तीन एकस की जगए फिर एक प्लस साथ 5 गुणा 1 का सुखेर 1 ही होता है तो इस बहुपद का मान क्या होगा 9 होगा तो इस तरह से हम किसी भी दिये गए बहुपद का किसी भी संख्या पर मान निकाल सकते हैं अगर x बराबर 2 पे निकलना हो तो x की जगे 2 पूट कर देए माइनस 3 पे निकलना हो तो x की जगे माइनस 3 पूट करके इसको सोल कर लेए तो इस तरह से किसी भी दीगी संख्या पर हम किसी भी बहुपद का मान ग्याद कर सकते हैं अब बहुपद का सुनने क्या होता है सुनने के एक्स का वो मान होता है यदि किसी बहुपद में दिये गए बहुपद में एक्स के हम कोई वैल्यू रखें और वो वैल्यू रखने के बाद मान क्या आजे, जीरो आजे तो x की वो value क्या कहलाती है, सुनने कहलाती है, थोड़ा दान देके समझाता हूँ, जिसे मान लिया, px ब्राबर है, x square minus 4, और मैंने x ब्राबर लख दिया 2, तो p2 का मान देखिए, 2 का square minus 4, 2 का square कितना 4, 4 minus 4, क्या आगया, 0, तो x ब्राबर 2 रखने पर बहुपद का मान क्या आगया, 0, तो हम कहेंगे कि x ब्राबर 2 दिये गए बहुपद का सुनने कहें, तो यहां से एक बात मैं आपको बता दे रहा हूँ, कि किसी भी बहुपद का सुनने कहें, कोई ज़रूरी नहीं है कि 0 यह हो, क्योंकि इसमें 0 रखूँगा, तो p 0 प्राबर 0 का square minus 4, minus 4 आगया, 0 तो इसका सुनने कह नहीं है, तो किसी भी बहुपद का सुनने कह 0 होना ज़रूरी नहीं है, और 0 किसी भी बहुपद का सुनने कहो भी सकता है, लेकिन कंपुलसरी नहीं है कि हर एक बहुपद का सुनने कह 0 ही हो, कोई भी मान हो सकता है उसका, अब अगर बहुपद रैखिक है, अब देखिए, रैखिक बहुपद के वलेकि सुनने कह उता है, लेकिन दवी गाद बहुपद है, तो इसके दो सुनने कहो सकते हैं, जैसे दवी गाद बहुपद है, इसमें मैं एक्स बराबर माइनस दो पुट करता हूँ, तो देखिए क्या आएगा, एक्स बराबर माइनस दो पुट करने पर, पी माइनस दो देखिए क्या आएगा माइनस दो का वरग माइनस च्यार माइनस दो का वरग क्या आएगा पलस का च्यार यह आएगा पलस च्यार माइनस च्यार यह भी क्या गया जिरो तो इस बहुपद के दो सुनने को गए एक कौन सा पलस का दो और दूसरा कुण सा माइन्स का दो तो हम यह कहेंगे कि एक बहुपद के एक से अधिक सुनने कभी हो सकते हैं जैसे तभी गात बहुपद के अधिकतम दो सुनने को सकते हैं त्री गात बहुपद के अधिकतम तीन सुनने को सकते हैं तो यह चीज़े ज़़ा है आपने मैं इन लिए अपने माइंड में रखनी है कि आवसक नहीं है कि बहुपद का सुनने को सुनने ही हो लेकिन सुनने हो सकता है किसी कब सुनने और रहाखिक बहुपद का एक और केवल एक ही सुनने को होगा और एक बहुपद के एक से अधिक सुनने के भी हो सकते जैसे मैंने यहाँ पर उदारन दे करके बताया है अब देखिए इतना डिस्कस करने के बाद हम परशनावली दो दस्मलों दो के परशनों को हल करेंगी यहाँ पर सबसे पहला क्युस्टन है कि निमल लिख्त पर बहुपद 5X-4X2-3 के मान गया थे किजिए तो यहाँ PX मराबर दिया हुआ है 5X-4X2-3 फर्स्ट है X मराबर 0 अधा आपको P0 फाइंड आउट करना है 5X की जगे 0 पुट करें 0 का स्केर हो जगेगा पुलस 3 यहाँ जहाँ पर भी X दिखाए देवाँ 0 पुट कर दो 5 गुणा 0 0 माइनस 4 0 का स्केर 0 अधा 0 गुणा 4 यह भी 0 हो जगेगा पुलस 3 तो यह 3 एंसर हो जगेगा अब सेकिंड पाट देखी यहाँ X ब्रावर दिया माइनस 1 तो P माइनस 1 का मान देखी तो जहाँ पर X हमाँ माइनस 1 पुट कर देए 5 गुणा माइनस 1 माइनस 4 गुणा माइनस 1 का स्केर पलस 3 5 की माइनस 1 के साथ गुणा माइनस 5 माइनस 1 का वरग पलस का एक एक चो के 4 माइनस 4 पलस 3 माइनस 5 और माइनस 4 माइनस माइनस वाले लग जोड़त लिजे माइनस की 9 पलस 3 इसी तरह से इसका तीस्रा पार्ट देखिए PX है हमारे पास 5X-4X2 प्लस 3 और X का मांदे रखा है 2 तो हमें P2 find out करना है 5 गुणा 2 मांदस 4 गुणा 2 का स्क्यर प्लस 3 एंजा X दिखाई दिया हमाई यह 2 रख दिया हमाने 5 तुनी 10 10-2 का स्क्यर चार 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 चेह 16 प्लस 3 10 प्लस 3 13 मैनस 6 13 मैनस 6 कितना है मैनस का 3 तो यह exact answer आजे है तो फर्स्ट कर्यस्ट के साथ है हम किसी भी दिये गए मान पर हमकिसे बहुपद X की किसी भी दिये गई value के लिए हम किसी बहुपद का मान ग्याद करना सीख गए है अब second question निमलिक्त बहुपदों में परतेक बहुपद के लिए P0, P1 और P2 गेमान ग्याद किजी तो first part है यहाँ पर आपको PY दिया हुआ है Y square minus Y plus 1 इसमें आपने P0 ग्याद करना है 0 है तो Y की जाए 0 पुट करें 0 square minus 0 plus 1 यहाद है 0 का square 0 minus 0 plus 1 या नहीं, solve करेंगे तो 1 आजाएगा इसी तरह से आपने P1 find out करना है P1 में Y की जाए 1 पुट करेंगे 1 का square minus 1 plus 1 1 का square 1 minus 1 plus 1 0 plus 1 यह भी क्या आजाएगा 1 आजाएगा और आगे P2 P2 है तो P2 है तो Y की जाएगा 2 पुट करें 2 square minus 2 plus 1 2 का square 4 4 minus 2 plus 1 4 में से 2 होगे 2 plus 1 3 तो इस तरह से हम P0 P1 और P2 find out कर सकते हैं पुट करेंगे 2 पुट करेंगे 2 पुट करेंगे पुट करेंगे माइनस T का क्यूब बत एक का क्यूब 2 पुलस एक 1 का square 1 गुट दो जाएगा माइनस एक का क्यूब 1 2 पुलस 2 4 4 पुलस एक 5 5 5 माइनस एक कितना जाएगा 4 अब आगे P2 P2 में 2 पुलस T की जाएगा भी 2 पुलस 2 T2 का square माइनस TQ बत 2 का Q 2 पुलस 2 तो इसमें 2 का square 4 4 दुनी 8 2 का घन क्या हो जाएगा 8 हो जाएगा 2 दुनी 4 दुनी 8 अब 2 पुलस 2 4 यह पुलस 8 से माइनस 8 कैंसल होई गया तो यह क्या हैगा 4 अब इसी तरह से इसका थर्ड पार्ट और यहाँ P X बराबर दे रखा आपको X Q तो P 0 में 0 का Q हो जाएगा 0 ही आजएगा P 1 में 1 का Q 1 ही आजएगा 1 गुणा 1 गुणा 1 और P 2 में 2 का Q 2 गुणा 2 गुणा 2 2 दुनी 4 दुनी 8 आजएगा अब इसका 4th पार्ट देखिए यह 3rd पार्ट था 4th पार्ट में आपको दे रखा है P X बराबर X माइनस 1 उन्टू X प्लस 1 P 0 में देखिए 0 माइनस 1 उन्टू 0 प्लस 1 माइनस 1 गुणा प्लस का 1 माइनस 1 आजएगा इसी तरह से P 1 में देखिए 1 माइनस 1 इन्टू 1 प्लस 1 0 इन्टू 2 यह 0 आगया और P 2 में क्या करेंगे आप 2 माइनस 1 इन्टू 2 प्लस 1 X के जगे 2 पुट करेंगे 2 माइनस 1 एक आगया 2 प्लस 1 तीन आगया तीन एकम तीन एंसर आगया अब प्रशनावली 2 दूसमलो 2 का प्रशन 3 सत्यापित कीजिए कि दिखाये गए मान निम्मलिक्त स्थीतियों में संगत बहुपत के सुन्नेक है अब देखिए यहाँ पर यह बहुपत दे रखे हैं और फिर X का मान दे रखा है हमें यह सत्यापित करना है कि यह जो X का मान है यह इसका सुन्नेक है और यदि किसी सम्में यह इसका सुन्नेक नहीं है तो हम लिख देए कि दिया गए X का मान इस पहुपत का सुन्नेक नहीं है तो इसमें फर्स्ट ट्राइ करते हैं फिर्स्ट में देखिए PX आपको दिया हुआ है 3X प्लस एक और X का मान दिया माइनस एक उटे 3 तो मैं यहाँ पर P माइनस एक उटे 3 चेक करूँगा तो 3 X के जए क्या रखों माइनस एक उटे 3 प्लस एक 3 से 3 कैंसल माइनस एक प्लस एक क्या आगया 0 अब हम लिखें क्योंकि P माइनस एक उटे 3 वरावर 0 है इसलिए X परावर माइनस एक उटे 3 PX का एक सुन्नेक है अब सेकिंड पार्ट सेकिंड पार्ट में PX दिया हुआ है 5 X माइनस पाई और X का मान दिया है 4 वराटे 5 तो यहाँ P 4 वराटे 5 हम कल्कुलेट करेंगे 5 X की जगर रखेंगे 4 वराटे 5 माइनस पाई 5 से 5 कैंसिल यह आगए 4 माइनस पाई 4 माइनस पाई 0 के बरावर नहीं है तो यहाँ लिखेंगे क्योंकि P 4 वराटे 5 0 के बरावर नहीं है इसलिए एक्स ब्रावर च्यारवटे 5 पी एक्स का सुनने के नहीं है अब थर्ड पार्ट देखी थर्ड पार्ट में आपको एक्स ब्रावर एक और एक्स ब्रावर माइनस एक दो चेक करने है और पी एक्स दिया हुआ है एक्स सुक्यर माइनस एक तो पहले मैं पी एक चेक करूँगा तो एक्स के जगए एक रखें एक का सुक्यर माइनस एक एक माइनस एक क्या आगया जिरो तो पी एक भी जिरो आगया और पी माइनस एक अगर रखें तो माइनस एक का सुकेर माइनस एक माइनस एक का सुकेर भी ब्लस का एक होता है एक माइनस एक जिरो तो हम यह लिखें क्योंकि पी एक बराबर जिरो तथा पी माइनस एक बराबर भी जिरो इसलिए एक और माइनस एक पी एक्स के सुने खें पी एक्स के सुनने के है अब आगे इसका फॉर्थ पार्ट देखी फॉर्थ पार्ट में पी एक्स दिया हुआ है एक्स प्लस एक और एक्स माइनस दो एक्स के वैले दे रखें माइनस एक और दो पहले क्या कैलकुलेट करेंगे एक्स माइनस एक एक्स के जगा माइनस एक रखा यह कैलकुलेट करेंगे जिरो आएगा और यह माइनस तीन आएगा जिरो इंटू सम्थिंग जिरो हो गया इसी तरह से P2 कैलकुलेट किजी 2 पुलस 1 और 2 माइनस 2 3 गुणा 0 ये भी 0 तो इस किस्टन की तरह से लिखें क्योंकि P माइनस 1 बरावर 0 तथा P 2 बरावर 0 इसलिए X बरावर माइनस 1 और 2 P X के सुनने के अब फिफ्ट पार्ट में देखिए P X दिया हुआ है X के है और यहां पर X कमान दिया हुआ 0 तो अगर P 0 हम लिखेंगे तो 0 का स्केर क्या होगा 0 तो हम लिखेंगे क्योंकि P 0 बरावर 0 है इसलिए X बरावर 0 यह 0 जो है वो P X का एक सुनने के है अब आगे शिक्स पार्ट देखिए यहां P X दिया हुआ है L X पलस M X कमान दिया हुआ है M बाई L P माइनस M बाई L जो है किसके बरावर होगा L इन्टू माइनस M बाई L पलस M L से L कैंसिल माइनस M पलस M क्या आगे 0 अब हम लिखे हैं क्योंकि क्योंकि P माइनस M बाई L बरावर 0 है इसलिए माइनस M बाई L P X का सुनने के है अब सेवन्थ पार्ट में देखिए P X गीवन है 3 X के र माइनस 1 और X के मान दिए है माइनस 1 उटे रूट 3 और 2 उटे रूट 3 तो P माइनस 1 उटे रूट 3 ये रूट को देखके गबराना नहीं आपने देखिए बड़ाई असानी से सोल हो जाए गई 3 गुना X के आपने क्या रखना माइनस 1 उटे रूट 3 सुकेर लगा दिजी माइनस 1 3 माइनस वाड़ी संख्या का सुकेर हमें सही पलस होता है और वरगमूल वाड़ी संख्या का सुकेर करते हैं तो वरगमूल हट जाता है कि याद रखें कि वरगमूल X का सुकेर ज़व एक्स होता है क्योंकि वरगमूल X गुना वरगमूल X गुना वरगमूल X गुना वरगम तो वही चीज हम नहीं आपर लगाई है माइनस एक तीन से तीन के निचल हो गया एक माइनस एक क्या गया जिरो आगया इसलिए पिछले पार्ट की तरह से लिख देंगी कि यह इसका एक सुनने का अब चलो दूसरा और चैक कर लेते हैं साथ की साथ पि दो गोटे रूट तीन व्रória तीन एक सज़ए क्या रखें दो गोटेरूट 3 इसका सुकेर माइनस एक 2 म्ओन दो के स्केर कितना अगह सुकेर चैरूट 3 का ओगा तीन माइनस एक 3 से 3 कटुए चैर माइनस एक यह तीन आया यह जीरो के वराबर नहीं है तो हम यहां लिखेंगे कि यहां पर लिखती जी कि माइनस एक उटे रूट तीन पी एक्स का सुनने है क्योंकि पी माइनस एक उटे रूट तीन ब्राबर जिरो है और इसमें क्या लिखेंगे क्योंकि पी दो वटे रूट तीन जीरो के ब्राबर नहीं है इसलिए दो वटे रूट तीन पी एक्स का सुनने का नहीं है अब इसमें लास्ट सेवन्थ पार्ट है और सुरी एर्थ पार्ट है पी एक्स ब्राबर तो अप्स प्लुस एक यहां इस प्राबर एक उटे दो हैं तो पी एक उटे तो ब्राबर कर दो गुणा 1 वोट दो प्लस एक दो से तो चनल ओगा एक प्लस एक क्या आ गया दो आ गया इसका मतलब कि यह इसका सुन्ने के नहीं है क्योंकि पी एक वोटे दो ब्राबर जीरो नहीं है इसलिए एक वोटे दो पी एक्स का सुन्यक नहीं है अब दो दस्मिन दो प्रस्ण औरली का प्रस्ण नमबर चार नेमलिक स्थीतियों में से परतेक स्थीतियों में वोपन का सुन्यक ज्याद कीजिए तो इसका फर्स्ट पार्ट देखिए कि यहां पर हमें वोपत दे रखा पी एक्स बरावर एक्स प्लस पांच और हमें इसका सुन्यक ज्याद करना है तो यहां पर हम एक लाइन लिखेंगे हम जानते हैं कि पी एक्स का सुन्यक या बहुकत पी एक्स का सुन्यक पी एक्स बरावर जेरो का हल होता है इसलिए पी एक्स बरावर जेरो इंप्लाइस दै एक्स प्लस पांच बरावर जेरो और एक्स बरावर क्या जाया माइनस पांच तो माइनस पांस बहुपत एक्स प्लस पांस का सुन्यक होगा इसी तरह से इसका सेकंड पार्ट जब हम सॉल करेंगे सेकंड पार्ट में यह लाइन तो सेम लिखनी है आपने ठीक है समय बजाने के लिए मैं अभी नहीं लिख रहा हूँ सेकंड पार्ट में पी एक्स के दिया है X-5 पी एक्स ब्राबर आज्ट मैनस है तो पी एक्स ब्राबर 0 implies that X-5 ब्राबर 0 तो यहांसे एक्स ब्राबर पांसी साट जाकर के प्लस का ओ तो पांच बहुपद है एक्स माइनस पांच सिद्धा के दो जाए पी एक्स बराबर एक्स माइनस पांच से का सुनिक है अब इसका थर्ड पार्ट देखिए थर्ड पार्ट में दे रखा आपको पी एक्स बराबर दो एक्स प्लस पांच ये वड़े लाइन तो लिखो गई यहाँ पर लिखते न अब पी एक्स बराबर जिरो इंप्लाइज देट दो एक्स प्लस पांच बराबर जिरो और दो एक्स बराबर ये पांच राइट में जाकर के जिरो माइनस पांच माइनस पांच हो जाएगा और एक्स माइनस पांच ये दो इदर गुणा में या जाकर के भाग में हो जाएगी तो हम लिखेंगे माइनस पांस उटे दो पी एक्स बराबर दो एक्स प्लूस पांस का सुनने के अब इसका फॉर्थ पार्ट देखें फॉर्थ पार्ट में पी एक्स दिया हुआ है तीन एक्स माइनस दो तो यहां से अब पी एक्स बराबर जीरो रखते हैं तो तीन एक्स माइनस दो बराबर जीरो तीन एक्स बराबर दो इस हैड़ जाकर के पलस का बजाएगा जीरो पलस दो दो ही आएगा x ब्रावर 2 गोटे 3 तो 2 गोटे 3 P x ब्रावर 3 x माइनस 2 का हल है अब पांचमा पार्ट देखिए P x ब्रावर 3 x दिया हुआ है उपर वी लाइन लिखेंगे कि हम जानते हैं कि P x का सुन्ने के P x ब्रावर 0 का हल होता है हम हम जानते हैं कि P x का हल P x का सुन्ने क P x ब्रावर 0 का हल होता है तो अब P x ब्रावर 0 कार्थ है 3 x ब्रावर 0 इसका मतलब x ब्रावर 0 ब्रावर 0 ब्रावर 0 ब्रावर 0 या जाएगा तो 0 या सुन्ने P x ब्रावर 3 x का सुन्ने के अब इसी तरह से छटा पार्ट हो जाएगा थी निचा सुन्ने के छटे पार्ट में इतना त मप्रावर जीरो श्मि Deb अब P x ब्रावर 0 यह खे जीरो लिग घ्रा यह जीरो जीरो यह तक टो इसका ज़िए इसकी ठीजिए… एक्स का सुनिक है अब इसका लास्ट पार्ट देखे सेवंथ में दिया हुआ है पी एक्स बराबर सी एक्स प्लस डी सी इस नॉट इकूल टो जिरो और सी और डी वास्त विक संखे हैं यह बापको बताऊंगा कि क्यों दिया हुआ है तो यहाँ पहले उपर की तरह से लिखती हुए पी एक्स बराबर जिरो तो सी एक्स प्लस डी बराबर जिरो और एक्स बराबर माइनस डी पहले तो जिरो माइनस डी माइनस डी हो जाए फिर बाद में इस सी इसके डिवाइड में चला जाएगा अब देखिए यह चीज क्यों लिखी है क्योंकि c is not equal to 0 अगर c 0 हो जाता तो something divided by 0 अभी तक मैथ में प्रिवासित नहीं है इसलिए चीज लिख देते हैं तो अब माइनस d by c पी एक्स ब्राबर क्या था सी एक्स है बस डी का सुन नेक है तो इस तरह से हम दो दस्मुर्दों कुष्णावली के पुष्णों को काभी आसानी से हल कर सकते हैं प्यारे बच्चों अगर मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लेज इसे लाइक जरूर कर दें और अभी तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले शेयर का बटन दबा करके अपने दोस्तों के पास भी से शेयर करें थेंक यू है वे नाइस डे